Hi friends, this is Chanchal Singh. Welcome to our channel Joon physiotherapy. Last video में हमने जाना कि किस तरीके से हम अब कोविड के बाद जो रिकवरी फेज़ है उसको कैसे किक ऑफ कर सकते हैं। कुछ बेसिक ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज और कुछ वेस्टिबुलर एक्सरसाइजेज हमने बताई। इस वीडियो में हम जानेंगे उसी वीडियो का सेकेंड पार्ट, जिसमें हम डिस्कस करेंगे स्ट्रेंथ, स्टेमिना और एंड्योरेंस बिल्डिंग प्रोटोकॉल पे। ये हमने बिल्कुल बेसिक प्रोटोकॉल रखी है। इसके एडवांस फेज़ में, क्योंकि अगर कोई सिम्टम्स नहीं आ रहे किसी को, they are feeling really healthy, तो आप एग्रेसिव एक्सरसाइजेज भी ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं उन्हीं एक्सरसाइज की कंटिन्यूटी में। एडवांस स्टेजेस में हम क्या करेंगे, वेस्टिबुलर सिस्टम को एक्टिवेट करने के लिए हम क्रॉलिंग पोजीशन में आ जाएंगे, राइट, और हम बॉडी के साथ नेक भी मूव करेंगे, अप डाउन, अप डाउन। इसके अलावा नेक्स्ट एक्सरसाइज इसके लिए होगी कि आप सीधे लेट जाएंगे, आर्म्स को प्लेस कर लेंगे, इसको उठा के इधर साइड एंकरेज करेंगे twisting activities like this. So these are very generalize exercises, but इनके काफ़ी बेटर रिस्पॉन्सेज होते हैं। तो इससे हम अपना वेस्टिबुलर सिस्टम को काफ़ी एक्टिवेट कर लेंगे। हमारा बैलेंसिंग प्रॉब्लम और हमारा जो चक्कर वक्कर जो महसूस होते हैं फटीग के वीकनेस के कारण, वो सब धीरे धीरे काउंटर हो जाएगा। जो हमारा नेक्स्ट पिलर है इस रिहेबिलिटेशन फेज़ का, वो है क्रॉस बॉडी पैटर्न को ज़्यादा इंकरेज करना है। तो हम स्टार्टिंग में तो क्या करेंगे, बेड में ही जब वो इनिशियल स्टेज में होंगे तो हम इंकरेज करेंगे कि वो अपना ये वाला मूवमेंट एंकरेज करें आप, राइट। तो इससे आपकी कोर मसल्स भी एक्टिवेट होती हैं। अगर आप उसको ध्यान से करेंगे तो इसको आप टक करके करेंगे तो क्रॉस मसल्स, कोर मसल्स भी एक्टिवेट होंगी। तो ये इनिशियल स्टेज में तो आप लेट के करेंगे। नेक्स्ट स्टेज में तो जब आप ये बेटर कर पाएँ तो आप इसका प्रोग्रेशन है कि आर्म्स को ऊपर कर लें, इससे आपकी कोर मसल्स एक्टिवेट होती हैं अगर आप ठीक से बैठें सीधा, और क्रॉस बॉडी पैटर्न्स को एंकरेज करें इस तरीके से, राइट। सो ये मूवमेंट करने से आपको काफ़ी कोर मसल्स में स्ट्रेंथ महसूस होने लगेगी। इसको डिफ़िकल्ट करने के लिए आप हाथों में वाटर बॉटल या वेट भी ले सकते हैं, बट वो क्योंकि ये स्टेज काफ़ी बेसिक है और अकॉर्डिंग टू पेशेंट स्ट्रेंथ ही करना है, तो आप ये एंकरेज कर सकते हैं। नेक्स्ट, जब आप इस सबको आसानी से कर पाएँ तो आप इस पैटर्न में आ जाएं और बर्ड डॉग मूवमेंट होती है जिसमें कि आप ये टच करेंगे and then move out, touch move out, diagonally opposite leg और हैंड को यूज़ करना है। इसको बर्ड डॉग बोलते हैं। ये मूवमेंट्स आप एंकरेज करेंगे। तो ये क्रॉस बॉडी पैटर्न्स आप यूज़ कर सकते हैं, ये काफ़ी बेनिफिशियल होंगे। रिहेबिलिटेशन में स्ट्रेंथनिंग एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो पहले हम सिटिंग पोजीशन में एंकरेज करेंगे एक्टिविटीज़ जिसमें कि शोल्डर्स और आर्म्स ज़्यादा मूव हो। तो इसमें हम सिंपल एक्सरसाइजेज विद ब्रेथ और, और सिंपली ये इनिशियल स्टेज में हम एंकरेज करेंगे कि इसके N number of repetition at least ten repetitions of three each करे जाएं, क्योंकि इसमें हम कोई एक्सटर्नल सपोर्ट या वेट नहीं ले रहे हैं, तो ये काफ़ी बेनिफिशियल होगा। इसी की नेक्स्ट स्टेज में प्रोग्रेशन में हम थोड़ा सा वेट कैरी करेंगे हाथ में। इसमें आपके पास वेट नहीं है तो आप one litre water bottle, half litre water bottle आपकी स्ट्रेंथ के हिसाब से ले सकते हैं। तो आप स्टार्टिंग करेंगे बाइसेप्स कर्ल से। ये कितना करना है डिपेंडिंग लाइक आप बिगनर हैं बिल्कुल ही, तो आप ये लाइट वेट से टेन टेन के टू टू थ्री सेट्स कर सकते हैं, राइट। आप इन वेट्स को यहाँ ला के यूँ कर सकते हैं, शोल्डर प्रेसेस बैठ के ही करना है आपको ये, ठीक है। अगर आप बहुत ही अच्छा महसूस कर रहे हैं तो ही आप अबडक्शन एक्सरसाइजेज करें, नहीं तो इनकी ज़रूरत नहीं है। और ब्रीदिंग पैटर्न बना लें जिसमें कि जब भी आपकी बॉडी ओपन अप होती है तो breathe in and then when it's collapsing down breathe out, right. So ये आप ten repetitions of three sets each कर सकते हैं। अगर आपकी इतना स्टेमिना नहीं है तो आप एक एक सेट से धीरे धीरे बढ़ाएंगे। इसका जो प्रोग्रेशन है, क्योंकि आपने स्टेज वन और स्टेज टू देख लिया, नेक्स्ट स्टेज में क्या है कि हमने हाथों की तो कर ली, नेक्स्ट स्टेज में हम लोअर बॉडी की मूवमेंट्स करेंगे। सो, अभी जो एक्सरसाइज है वो स्टैंडिंग पोजीशन में होगी। इसमें क्या करना है, हमें हील रेज करना है, अप डाउन। अगर आपका बैलेंस अच्छा नहीं तो आप किसी चीज़ को होल्ड कर सकते हैं, किसी भी डोर हैंडल को या वॉल के साथ, up down up down up down. ये रेपिटेशंस आपकी स्ट्रेंथ के ऊपर डिपेंड करेंगे। आप टेन रेपिटेशंस ऑफ वन और टू करें एंड then धीरे धीरे प्रोग्रेस करें।
इसी का प्रोग्रेशन आप सपोर्टेड स्क्वाट्स करेंगे, या किसी डोर हैंडल को पकड़ लेंगे, या किसी चेयर को जिस पे कोई बैठा हो, या किसी दरवाजे के हैंडल को, एंड then partial squats करेंगे ऐसे सपोर्ट के साथ। आप किसी भी चीज़ का सपोर्ट ज़रूर लेंगे। Here I am not taking any support. आप इस तरीके से squats start with like doing five and then धीरे धीरे बढ़ाएं पाँच करके। उसके बाद इसके अलावा आप वॉल प्रेस से शुरू करेंगे। जैसे हम पुशअप्स करते हैं, आप वॉल के अगेंस्ट जाएंगे एंड जस्ट पूरा बॉडी वेट अपने आर्म्स पे डालेंगे। आप कॉर्नर ऑफ द वॉल पे भी जा सकते हैं, आप सिंपल वॉल पे भी जा सकते हैं। और आपको ये बहुत ईजी लगे तो आप थोड़ा किसी रिक्लाइन सरफेस पे, जैसे किसी टेबल या उस पे भी जाके आप इस तरीके से कर सकते हैं। तो ये एडवांस स्टेजेस हैं। ये कितना करना है डिपेंड्स, लाइक आप चार पाँच से शुरू करें एक दो बार और उसके बाद धीरे धीरे बढ़ाएं। तो ये क्या है, ये आपका स्ट्रेंथ एंड स्टेमिना बिल्ड करेगा। Now important thing is endurance building. Endurance building में आएगा कि आप एंकरेज करें कि बिना रुके, स्टार्टिंग में बिना रुके पाँच मिनट तक वॉक करें, और ये दो से तीन बार अगर दिन में कर पाएंगे इट इज़ ग्रेट। जब आप इसको ईजीली कर पाएँ तब आपकी स्टेमिना आपको अलाउ करता है। तो नेक्स्ट स्टेज में हम इसको up to ten minutes without stopping walking हम करेंगे और इसको बिल्ड करेंगे। सेकेंड स्टेज में टेन मिनट्स से लेके ट्वेंटी मिनट्स तक बिना रुके कंटिन्यूस वॉकिंग कर सके एक ऑप्टिमल पेस पे। और एडवांस स्टेज में जब एंड्योरेंस आती है तो उसमें हम वॉक करेंगे half an hour to forty five minutes, वो ब्रिस्क वॉक होगा और उसका पेस इतना होगा कि आप किसी से बात कर रहे हैं तो आप शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ नहीं है, मतलब आप किसी से कन्वर्स ईजीली कर सकते हैं, चलते चलते स्पीड से भी चल रहे हैं और आपकी पेस ऐसी होनी चाहिए कि आपका हार्ट रेट इतना ज़्यादा ना बढ़े कि आप उससे बात करते हाँफने लग जाएं। तो हाँफना नहीं है, एक एबिलिटी टू कन्वर्स होना चाहिए कि आप बात कर पाएँ, उस पेस पे आपको चलना है। और that is for half an hour to forty minutes, यानी कि आधे घंटे से पौने घंटे तक आप ये कर पाएँ तो आपकी एंड्योरेंस इम्प्रूव होगी। तो ये कुछ स्टेजेस थे हर एक के, जिसमें कि हमने स्ट्रेंथ पे भी फोकस किया, एंड्योरेंस पे फोकस किया, वेस्टिबुलर सिस्टम पे भी फोकस किया और हमारे क्रॉस बॉडी पैटर्न्स पे भी फोकस किया। और सबसे ज़रूरी था ब्रीदिंग, जो हमने केटर करना है। और अपने आप को एंकरेज करें कि ब्रीदिंग, डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें। अगर आप जानते हैं डिफरेंट सॉर्ट ऑफ प्राणायाम्स जो कि अवेलेबल हैं, उनसे भी काफ़ी बेनिफिट होगा आपको। अगर आपको सीखना है तो आप वेरियस सोर्सेज रेफ़र कर सकते हैं। तो प्राणायाम काफ़ी हेल्पफुल होता है, मेरा कहने का ये मतलब है। तो ब्रीदिंग एक्सरसाइज के बाद आप प्राणायाम में मूव कर सकते हैं। तो ये सब आप करेंगे तो आपको काफ़ी बेनिफिट होगा और आपको POST COVID RECOVERY काफ़ी अच्छी होगी, आपकी रिकवरी काफ़ी स्मूथ होगी और आपके सिम्टम्स जल्दी सबसाइड हो जाएंगे। बॉडी एक, बॉडी पेन, थकान वो और लोगों को ज़्यादा दिन तक रह सकता है। अगर आप ये टेक्निक यूज़ करेंगे, ये चीज़ें यूज़ करेंगे तो आपको महसूस होगा कि आप औरों से जल्दी ठीक हो पाएंगे। आप ये सब करके देखेंगे, I hope ये आपको काफ़ी बेनिफिशियल लगेगा और औरों को भी आप इसको आगे स्प्रेड कर पाएंगे। ये एक्सरसाइज आप किसी को बता भी सकते हैं, आप खुद सफ़र करके आए हैं या किसी को फैमिली में देखते हैं, फ्रेंड सर्कल में देखते हैं, आप उनको ये ज़रूर बताएं कि ये सब आप कर सकते हैं और इससे काफ़ी बेनिफिट्स होते हैं, क्विक रिकवरी होती है। इस वीडियो को आगे भी शेयर करें और हमारे चैनल को लाइक और शेयर करें और फर्दर वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.